अगर इसके कॉस्टिंग की बात की जाए तो आपको 45 लाख रुपे तक की कॉस्टिंग आ सकती है और दोस्तों अगर आप इसका 2D layout अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर इसका 2D layout डाउनलोड कर सकते है तो आईए दोस्तों आभी हम वीडियो के और आगे बढ़ते हैं तो इससे आगे चलते ही आप सामने देख सकते हैं आपको parking area मिल जाता है यहाँ पर अच्छी खासी parking है और आप यहाँ पर एक कार और अपनी एक दो बाई का राम से खड़ी कर सकते हैं अगर हम इससे आगे house के open space की बात करें तो आपको front में अच्छा खासा open space area देखने को मिल जाता है आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पर अच्छा खासा open space दिया है अगर हम इससे आगे चलें तो आप इसका 2D layout देख सकते हैं इससे आपको वीडियो को थोड़ा समझने में आसानी रहेगी तो दोस्तों अभी हम आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ते ही आप सामने देख सकते हैं आपको हमारे house का drawing room देखने को मिल जाता है आप इसका ceiling design देख सकते हैं आप back wall design देख सकते हैं इस पर हमने wallpaper install किया है और एक आपको अच्छा खासा sitting arrangement देखने को भी मिल जाता है इसके बाद हमने entry ले ली है हमारे house के living plus dining area में आप देख सकते हैं यहां पर आपको बहुत ही अच्छा एक space हमने दिया है तो आप देख सकते हैं सामने की तरफ आपको एक courtyard देखने को मिल जाएगा और आपकी अच्छी खासी demand रहती है आप देख सकते हैं courtyard में आपको उपर तक open space देखने को भी मिल जाएगा दोस्तो इससे आगे बढ़ते हुए हम आपको दिखाते हैं हमारे house का common toilet आप वीडियो में आगे देख सकते हैं इससे आगे बढ़ते हुए आप देख सकते हैं हमारे house के living area की wall पर आपको स्टुको देखने को मिल जाएगा स्टुको एक तरह का paint होता है इससे आगे चलें तो आपको सामने की तरफ एक पूजा room भी देखने को मिल जाता है इससे आगे चलें तो आपको पूजा room के side में kitchen देखने को मिल जाता है आप kitchen को देख सकते हैं तो जो ये kitchen है ये आपको modern look में देखने को मिलेगा और इससे आगे अगर हम चलेंगे तो आपको तीछे की side में आपको एक washing area देखने को मिलेगा वीडियो में आगे देख सकते हैं अगर हम इससे आगे बढ़ेंगे तो आप सामने देख सकते हैं जो हाउस का बैक स्पेस है वो आपको ओपन देखने को मिलेगा ताकि आपको हाउस में वेंटिलेशन की कोई दिक्कत ना आए आपको इस रूम में आपको अच्छा खासा वाड़ ड्रॉब देखने को मिल जाएगा बैडरूम का अटैच्ट टॉइलेट देखें तो वो आपको एक साइड में देखने को मिलेगा ताकि आपको एडरूम के अंदर टॉइलेट सीधा ना दिखे इससे आगे चलते हुए अभी हम चलेंगे हमारे हाउस के फर्स्ट फ्लोर एरिया की तरफ आप सीधियां देख सकते हैं हमने सीधियों के लिए भी एक अच्छा ओपन स्पेस रखा है और इसके बाद हम उपर एंटर करेंगे और उपर एंटर करने से पहले आप इसका टूरी लियाउट देख लीजिये ताकि आपको उपर का एरिया अच्छी तरह से समझ आ जाए अभी आप सामने देख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट फ्लोर का फैमिली लाउंज है आप इसके सीलिंग डिजाइन देख सकते हैं हमने इसके बैक बॉल डिजाइन में भी बॉल पेपर का इस्तिमाल किया है आपका जो नीचे का कोट्यार्ड है उसका भी यहाँ पर वेंटिलेशन होता रहेगा हमारे हाउस का फर्स्ट फ्लोर एरिया है उसके साथ आपको अटैच बालकनी देखने को मिल जाएगी हमने इस बालकनी में अच्छे खासी एक प्लांटेशन की है आप देख सकते हैं अगर इसकी ओवरोल बात करें तो आपको एक अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है तो जो ये आगे की बालकनी है ये हमारे उपर वाले सेकंड बेडरूम के साथ भी आपको अटैच देखने को मिल जाएगी आप सेकंड बेडरूम देख सकते हैं और आपका जो सेकंड बेडरूम है इसके साथ आपको अटैच टॉलेट भी देखने को मिल जाएगा जो कि आप आगे वीडियो में देख पाएंगे है आप इसके बाद हम चलते हैं हमारे family lounge area की तरफ दोबारा अभी हम आपको लेके चलते हैं हमारे house के third bedroom की तरफ और इस bedroom को भी आप देख सकते हैं आपको एक अच्छा bedroom मिल जाता है आप इसका back ball design देख सकते हैं आप इसके wardrobe भी देख सकते हैं तो ये bedroom भी हमारा same नीचे वाले bedroom की तरह है उपर रहेगा तो अगर हम इससे आगे बड़ें तो आपको उपर एक जिम देखने को मिल जाएगा इसमें भी हमने आपको बहुत बड़ा space दिया है आप चाहें तो आप इस जगहें को अपने हिसाब से utilize कर सकते हैं वो आपके उपर depend करता है तो इससे आगे बढ़ते हुए अभी हम सीडियों से उपर चलते हुए आपको लेकर चलते हैं हमारे house के terrace area की तरफ शिडियों का हमने आपको पहले भी बताया था आपको अच्छा space मिल जाएगा तो इसके बाद अभी हमने entry ले ली है हमारे house के terrace area की तरफ यहां पर आपको swinger देखने को मिल जाएगा अच्छा space मिल जाता है अच्छी आपको यहां पर balcony देखने को मिल जाएगी और जो हमारा उपर का OTS area है वो आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा तो आप अभी हमारे चनल को एक बार मापको फिर से बोलूगा कि आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि अच्छे content आपको यहीं मिलेंगे थैंक्यू कि अच्छिट अगरागी हमारे के अत्रिध से चनल है रगा कर दो आपको इस यह घ। को अत्राइब के आपको कुछ चसाओ कि आपको की आपको'S वट्वारे बारे का ówत्या जाएब टुद्टा मिलें धेखने कुछ 5 झाल झाल